हलो वेल्कम बैग तो माई चैनल रूबीज क्रेटिविटी मेरा नाम है रूबी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर पॉमेंट चरूर्फ करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ब बहुत ही अच्छी चीज आप अपने किचिन के लिए तयार कर सकते हैं जो आपके बहुत काम आएगे तो मैंने यहाँ पर तीन बॉटल ली हैं एक साइज के और इसे मैं कट कर रही हूं कटर से तो जहां पर इसका जो रैपर लगा है वहां से उपर से कट कर रही हूं आप को बराबर करने के लिए सीजर की हर्प ले सकते हैं तीना बॉटल मैंने कट कर ली हैं यह देखिए रैपर भी हटा दिया है इनके उपर और मैंने एक कार्डबोर का पीस लिया है और इस तरह से बॉटल को मैंने अरेंज किया इसके उपर और मार्क कर रही हूं इसके बाद ह नीचे मैं glue लगा रही हूं और bottles को इस तरह से पास पास रखते हुए चिपकाना है cardboard के उपर के यह वोटल का नीचे का पाड थोड़ा hard होता है इसलिए मैं glue gun का इस्तिमाल कर रही है और कहीं हमें glue gun का इस्तिमाल नहीं करना है दरवाय से फिल्फ का plastic होता है फो मेल्ट हो जाता है बॉटल चिपकाली हैं तीनों इसके बाद मैं यह कपड़ा ले रही हूं लंबाई में इस तरह से कट कर रही हूं इसको इसके corner को हलका सा गुलाई देनी है हलका सा trim कर ले और side से भी से हलका सा trim कर लेती हुए थोड़ा सा बढ़ा हो रहा है ये देखे इस तरह से कटिंग करने के बाद अब हम रिबन लगाएंगे इसमें कोई रिबन या डोरी आपके पास पड़ी है तो आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं ये देखे नीचे से चिपकाना है से जिससे ये मजबूती से चिपक जाएगा इसके साथ ग्लू लगा दिया है मैंने ग्लूगन से साइडव में ग्लूगन का इस्तिमाल नहीं कर रही हूँ ये देखे ऊपर हमें इतना रखना इसको और नापते हुए अब हम दूसरे कॉर्णर को भी नीचे इसी तरीके से चिपका देंगे तो बहुत अच्छे से रिबन इसके साथ अटेच हो जाएगा और काफी सामान आप इसमें रख सकते हैं इस तरह से ये देखे ऊपर से अटेच करने के लिए मैं ट्रांस्पिरेंट टेप का इस्तिमाल कर रही हूँ सैलो टेप लगा दिया है उपर और साइडों में भी हम टेप को रिबन को सैलो टेप के हलप से ही चिपकाएंगे ये देखे बड़ा सा पीस ले लिया है मैंने और इस तरह से चिपकाना है इसको दूसरी साइड में भी एक पीश चिपका देते हैं तो इस तरह से हमने टेप लगा दिया है इसके उपर और अब हम इसे कवर करेंगे कपड़े से तो ये देखिए कपड़ा नीचे से हमने थोड़ा सा बड़ा रखा है इसी के नाप से कट कर लिया था ये पूरा कवर कर रहा ह से लगाया है कपड़े को अब लगाते हैं मैं कपड़े के उपर ग्लू लगा रही ह। अगर आप के पास कोई और ग्लू है जैसे की पडिक च पका सकते हैं उसको यह देखे इस तरहMark कपड़ी को चपका रही हूं पूरा चिपका लिया है नीचे तक अब हमने इस तरह से नीचे से भी कपड़ी को चिप्काना है बोसके उपर एक साइट से चिपगा दिया है और यह इसके किनारे यहां पर हम इं dalla ओर दित्य अर्दों को आदーム फिर से ग्लू लगा रहे हैं और इस तरह से हमने इसे टैटली चिपका दिया है और ये इस तरह से दिखाई दे रहा है नेचे से क्लोज हो चुका है अब हम उपर के किनारे को हाइट करने के लिए रिबन लगा रहे हैं देखे, मैं कपड़े के ऊपर ही ग्लू लगा रही हूँ, इस तरह से हमें एक रिबन चिपकाना है इसके किनारों पर, जिसे फिनिशिंग आजाएगी इसमें, और इसके लिए आप कोई थिक कपड़े का इस्तिमाल करें, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, कोई भी पुराना या नया कपड़ा आपके पास एक्स्टा पड़ा हुआ है, आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं, और जो कपड़ा मैंने इसके उपर चिपकाया है, काफी टाइटली खींचते हुए से चिपकाई है, बोटल को अच्छे से कवर करना चाहिए कपड़े को, कट कर देते हैं इसको, और इसका जो दूसरा किनारा है, वहाँ पर भी लगाते हैं ग्लू, और इससे पूरा चिपका लेंगे इस तरह से, यह देखिए, इस तरह से हमारा पीस तयार हो रहा है, उपर से हम चिपका सकते हैं इसको, फैवी बॉंड का इस्तिमाल करके, ग्लूगर नहीं लगानी है, यह देखिए, अगर आपके पास फैवी बॉंड है, तो आप इसे उपर से भी इस तरह से चिपका सकते हैं, यह और म मजबूत हो जाएगा नहीं है तो आप इसे ऐसे छोड़ सकते हैं इधर भी हम इसे चिपका लेंगे और यह दिके सेंटर में मैंने ग्लू लगाया है और एक फ्लार है मेरे पास ऐसे एक्सरा पड़ा हुआ इसको लगा दिया है इसको डेकुरेट करने के लिए और यह पीस तय के अंदर और कांटे छोरी जो भी आपके पास है काफी सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगे तो इस तरह इसे किच्ञ दैali के लिए और कांटर पर लगारा रकर में के लिए स्पेस नहीं है तो तो यह टाप पहला इस्तिमाल बाटलन का इसो शुपैस का मैं मैं यह त बोटल को एक फ्लार का शेव दे रहे हैं। बहुत ही सुंदर सा शोपीस बन कर सकते हैं। तो यह देखे पेटल्स को इस तरह से कट करना है कि एक बॉटल में हमें लिड की ज़रूरत पढ़ेगी बागली बागे बहुतल यह देखें इस तरह से एक पीस कट के लिया है ऐसे ही सारे पीसिς कट करने हैं और इस तरह से हमेंसे थोड़ा सा उपन कर देते हैं एक पीस को पेटल को पीछे की तरफ प्रेस करते हुए उपन कर लेंगे और उसके बाद सीजर्स लेकर इने हलका सा इस तरह से दबाना है यह देखिए इससे इनकी शार्पनेस खत्म हो जाएगे और यह हलके से मूट जाएंगे अंदर की तरफ यह देखिए तीन फीसस हमने तयार कर लिए हैं अब इनको कलर करना है तो पहले मैं वाइट कलर कर रही हूँ आप टांस्पिरेंट बॉटल ले सकते हैं मेरे पास एक ग्रीन कलर की बॉटल थी तो मैं नहीं का इस्तिमाल कर रही हूँ तो डबल कोट लगाएंगे कलर एक बार कलर करके तो भार कलर करना है अंदर से भी कलर लगा रही हूँ अगर आपके पास स्वांज है तो उससे कलर करेंगे तो ज्याद अच्छे से कलर हो पाएगा बॉटल के उपर कलर करनी के लिए sponge बैटर होता है और मैं फैबरिक कलर का इस्तिमाल कर रही हूँ है आप पर बॉटर कलर नहीं चलेंगे इसके उपर यह देखें एक कोट ड्राइ होने के बाद एक कोट और कलर कर दिया है और यह बागी के पीसे भी हम इसी तरह से त्यार कर लेंगे तो दो पीसे को हम वाइट कलर में कलर कर रहे हैं और एक पीस को हम ग्रीन कलर में कलर करेंगे यह देखें हलका सा ड्राइ होने के बाद हम इसमें हलका सा रैड कलर मिक्स करेंगे तो यह लाइट पिंग हो जाएगा यह देखिए नीचे के पाट को भी हम अच्छे से कलर करना है पेटल्स पर मैं अलका सा रेड कलर लगा रहे हूं जो वाइट के साथ मिक्स होके पिंक टच दे रहा है तो इस तरह से शेडिंग कर दी है हमने इसमें दूसरे कलर के तो दो पीस हमें असी तरह से तयार करने है आ कर ये मैंने एक लिट लिया है इसका बेस बनाने के लिए और यहां पर मैं से इस पॉंज से कलर कर रही हूं ग्रीन कलर में कोई भी मीडियम साइज का लिट ले सकते हैं किसी भी चीज का हानी की बॉटल का जो लेड होता है वो भी ले सकते हैं या कोई अचार की बॉटल का लेड आपके पास है उसे भी ले सकते हैं यह देखिए उपर से कलर कर दिया है इसको ग्रीन इसे ड्राइ होने के लिए छोड़ देंगे और जो सबसे पहले मैंने पैटल्स बनाई थे उनको मैं ग्रीन कलर में कलर कर रही हूँ और बाहर से कलर कर रही हूँ इसमें अंदर कलर नहीं लगाऊंगे क्योंकि यह अल्रेडी ग्रीन है तो इसमें अच्छा सा कलर आ जाएगा यह देखिए अंदर से कलर नहीं किया है इसको यह ऐसे अच्छा लग रहा है अब हम इनको चिपका लेते हैं यह सूख चुके हैं तो पहले पिंक कलर के दोनों पीसे को हम इस तरह से चिपका रहे हैं ग्लू लगा दिया है और दोनों पीसे को हम इस तरह से चिपका रहे हैं दोनों पीसे पिर से glue लगाया है और इसको हम चिपका रहे हैं green कलर का जो पीश तयार गया है उसके उपर और देखिए बहुत ही सुंदर सा flower देख रहा है और ये lid वाला पार्ट है जो green कलर का है नीचे उसमें डककन लगाया है जिसे हम बड़े डककन के उपर इस तरह से चिपका रहे हैं और देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर सा पीस तैयार हो गया है, और आप इस पर इस तरह से Ferry Lats लगा सकते हैं, जिससे बहुत ही सुंदर देखेगा, आप किसी भी कौने में इसे डाकरेट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक दिया होता है वो आप इसके उपर रख सकते हैं दिया स्टेंट की तरह से काम कर सकता है इसमें बीच में होल भी है आप इसमें फ्लार्स भी लगा सकते हैं तो फ्लार पॉर्ट बन जाएगा तो यह था आज का वीडियो थैंक्स वर वाचिन